तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है study service online learning platform पे। तो सीडीपी का आज हम जो है वो मॉक टेस्ट नंबर सिक्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आप लोगों के लिए जो है वो इससे पहले जितनी भी क्लासेस हुई है उनको I hope आप सभी ने जो है वो ज़रूर विजिट किया होगा। तो ये हमने टॉप टेन जो है वो क्वेश्चन पिछले सेशन में डिस्कस किए थे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर भी हमने देख लिया था। Option number A Rudolf Gaukel के द्वारा जो है वो क्या किया गया था, साइकोलॉजी शब्द का जो है वो फिलॉसफी से वापस जो है वो फिलॉसफी को रिफॉर्म करके उन्होंने जो है वो साइकोलॉजी शब्द का जो है वो यूज़ किया था। और इन्होंने एक साइकोलॉजिया पुस्तक की रचना भी जो है वो की गई है इनके द्वारा, और ये पुस्तक जो है वो इन्होंने फिफ्टीन नाइन्टी के अराउंड जो है वो लिखी थी। तो I hope आप सभी को क्लियर होगा। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति जो है वो कहाँ से हुई है? तो साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति जो है वो कहाँ से हुई है? तो यूनानी भाषा के शब्दों से, दो शब्दों से, लोगस या फिर साइको से, या फिर आपके पास जर्मन भाषा से। तो आपने याद रखना है कि साइकोलॉजी का जो आपके पास क्या है, यूनानी भाषा के दो शब्दों से मिलकर साइकी और लोगस से जो है वो हुई है। ठीक है, इन्हीं दो शब्दों से मिलकर आपकी साइकोलॉजी जो है वो शब्द की उत्पत्ति हुई है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संज्ञानात्मक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संज्ञानात्मक, संज्ञा, संज्ञानात्मक जो आपके पास आंदोलन था उनके जनक जो है वो कौन थे? तो याद रखना है जो कॉग्निटिव मोमेंट्स था आपका, इसके जो जनक माने जाते हैं वो माने जाते हैं अल्बर्ट बंडूरा। याद रखेंगे सभी, बहुत बार जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सामाजिक शिक्षा का सिद्धांत, आत्म प्रभावकारिता और बेबी डॉल प्रयोगों से जो है वो इन्होंने इस अवधारणा को जो है वो प्रतिपादित किया था। किस, किसने किया था? तो अल्बर्ट बंडूरा जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा इसमें। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन देखेंगे कि मनोविज्ञान के व्यवहार के बाद किसको जो है वो जनक माना जाता है। मनोविज्ञान के व्यवहार का, व्यवहार का मतलब है बिहेवियरिज्म का जो है वो जनक किसको कहा जाता है। तो मैंने बार बार कहा है कि आपका वाटसन आ जाए, स्किनर आ जाए, तो उनको हम जो है वो किसका, बिहेवियरिज्म के जो है वो जनक के रूप में मानते हैं। बहुत बार जो है वो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। एक क्वेश्चन कोहलबर्ग से आता है, तो आपको कोहलबर्ग से याद रखना है कि उन्होंने नैतिकता, मतलब जो आपके पास मोलैरिटी है उससे रिलेटेड जो है वो बात की है। इसी तरह से थॉर्नडाइक आता है तो ट्रायल एंड एरर की जो थ्योरी थी या फिर लॉ ऑफ लर्निंग जो है वो किससे, थॉर्नडाइक से जो है वो कॉरिलेट करते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आज का हमारा, पुनर्वलन का सिद्धांत जो है वो किसने प्रतिपादित किया था? ठीक है, तो पुनर्वलन या फिर इसी को सुदृढ़ीकरण जो है वो कहा जाता है और इसका जो सिद्धांत था वो दिया गया था स्किनर के द्वारा। याद रखें सभी, स्किनर के द्वारा जो है वो इस सिद्धांत को जो है वो प्रतिपादित किया गया था और बिहेवियरिज्म के भी जो है वो उनका भी रोल रहता है बिहेवियरिज्म के अंदर। नेक्स्ट देखिए, बिहेवियरिस्ट माना जाता है स्किनर को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, व्यक्तित्व मापने की प्रमुख अपर्यवेक्षी विधि कौन सी नहीं है? तो इसमें आपने बताना है कि आपकी जो पर्सनैलिटी है, व्यक्तित्व क्या होता है, पर्सनैलिटी को मेज़र करने के लिए इनमें से कौन सी विधि जो है वो प्रयुक्त नहीं है। तो याद रखना है संरचनात्मक मूल्य जो है वो इसमें से उपयुक्त विधि नहीं होगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं तो व्यक्तित्व का मूल्यांकन जो है वो परिसूची किससे, परिसूची से होता है। परिसूची के साथ साथ आप याद रख लीजिए प्रश्नावली, प्रश्नावली के बाद जो है वो प्रभावशाली, इसमें नहीं लिखा है तो प्रभावशाली भी आप लिख लीजिए, साक्षरता, साक्षात्कार या फिर आपके पास इस तरह से चीज़ें जो अनुसूची, ये सारे जो है वो क्या है, इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, लेकिन संरचनात्मक मूल्यांकन जो है वो विधि इसमें इफेक्ट नहीं करती है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर आपका जो है वो बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, व्यक्तित्व पर्सनैलिटी को जो है वो दो खंडों का सिद्धांत जो है वो किसने प्रतिपादित किया था? तो आंसर करना है कि व्यक्तित्व के दो खंडों का सिद्धांत, तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। इसमें जो ऑप्शन दिए हैं इसमें जो है वो सही आंसर नहीं है। अब आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में जो है वो कमेंट करके बताना है कि ये व्यक्तित्व का दो खंड, पर्सनैलिटी को टू पार्ट का जो सिद्धांत था, टू पार्ट में जो वो विभाजित करने का जो सिद्धांत था वो किसके द्वारा दिया गया था। तो आप लोगों के लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन रहेगा, आंसर करना है सभी ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, डिसग्राफिया is related to. बहुत बार जो है वो क्वेश्चन आता है, तो डिसग्राफिया जो है वो किससे कॉरिलेट करता है? फटाफट आंसर करना है। ऑप्शन नंबर वन है सीखने की क्षमता, हस्तलेखन है, गणना दोष या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या आंसर आएगा इसका? तो जल्दी से देखेंगे। तो डिसग्राफिया जो है वो एक आपका किससे कॉरिलेट करता है? हस्तलेखन की समस्या से जो है वो कॉरिलेट करता है। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो सही आंसर है। और अगर कैलकुलेशन की बात करती है, डिसलेक्सिया है तो पढ़ने से रिलेटेड आता है, और आपका अगर कैलकुलेशन से है, कैलकुलिया है तो आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन से जो है वो चीज़ें कॉरिलेट करेगी। ऑप्शन नंबर डिसग्राफिया से याद रखना आपने, फेजिया हो तो भाषा से, लैंग्वेज से रिलेटेड जो है वो बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, व्यवहार अध्ययन की सबसे पुरानी विधि है। तो बिहेवियर को जो है वो स्टडी करने की सबसे जो पुराना आपके पास क्या आता है, मेथड आता है, वो कौन सा आता है? तो जल्दी से आंसर करना है। तो इसमें आपके पास क्या आ जाएगा, व्यवहार वे क्रिया होती है जिसको सामाजिक प्राणी या फिर सामाजिक प्रणाली में जीवों के भीतर तथा उसके बीच के निर्णय एवं रणनीतियों का जो है वो संवेशन करती है। तो इनमें से ओल्ड जो है वो कोई भी नहीं आएगा, इनमें से कोई नहीं इसका आंसर है। नेक्स्ट देखिए, जनरलाइजेशन, सामान्यीकरण का क्या मतलब होता है? जनरलाइजेशन का सिद्धांत के लिए जो है वो कौन अग्रसर थे? तो ऑप्शन है टॉलमैन, स्किनर, फ्राइड या फिर चार्ल्स जुड। तो आपने याद रखना है कि जनरलाइजेशन का जो सिद्धांत था वो चार्ल्स जुड के द्वारा जो है वो, वो उसके लिए अग्रसर है और साथ ही जो है वो अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे और इनका सिद्धांत पे जो है वो इन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी, जेनेटिक साइकोलॉजी फॉर टीचर्स, ठीक है, genetic psychology for teacher, genetic psychology for teacher. और 1903 में जो है वो इन्होंने अपनी बुक को जो है वो प्रस्तुत किया था। चार्ल्स जुड जो है वो सही आंसर आ जाएगा। चलिए, बुद्धि अपने आसपास की संयोजन योग्यता है, ये किसने कहा था? ठीक है, तो बुद्धि जो है वो अपने आसपास, अपने कॉरस्पॉन्डिंग, आसपास का मतलब क्या होगा, कॉरस्पॉन्डिंग का समायोजन मतलब एडजस्टमेंट की योग्यता है। तो ये शब्द जो है वो किसके थे? स्पेयरमैन के थे, अल्फ्रेड बिनेट के थे, जीन पियाजे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपने याद रखना है कि ये जो शब्द बोले थे ये इंटेलिजेंस को लेकर जो है वो अल्फ्रेड बिनेट ने जो है वो कहे थे। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा अधिगम आकलन योग्यता है, किसने कहा था? तो इनमें से जो है वो आपके पास अधिगम का तरीका, विद्यार्थियों की क्षमता, विद्यार्थियों की आवश्यकता, विद्यार्थियों की त्रुटि। तो इनमें से जो है वो ऑप्शन नंबर डी याद रखना है सभी ने, ऑप्शन नंबर डी आपका जो है वो बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। विद्यार्थियों की त्रुटि जो है वो आपके पास क्या है, अधिगम की योग्यता जो है वो इसको बोलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं वाइगोत्स्की का सिद्धांत, इंपॉर्टेंट है। वाइगोत्स्की, पियाजे, कोहलबर्ग, चोमस्की, एल्बर्ट बंडूरा, इस तरह के जो मनोवैज्ञानिक और थ्योरी जितनी भी दी गई है, स्किनर हो गया, पेबलब हो गया, या फिर आपके पास थॉर्नडाइक हो गया, आपका गिलफोर्ड हो गया, थर्स्टन हो गया, इस तरह से जो है वो बेनेट हो गया, बंडूरा हो गया, जॉन डेवे हो गया, इनसे जो है वो कॉमनली क्वेश्चन आते हैं। तो नेक्स्ट देखिए क्या क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत था वो क्या बोलता है कि किस पक्ष को नज़रअंदाज उन्होंने किया था। तो वाइगोत्स्की ने जो है वो लैंग्वेज को नज़रअंदाज किया था, भाषा को जो है वो इन्होंने नज़रअंदाज किया था। इनके मॉडल को जो इनका जो थ्योरी थी, इनका जो सिद्धांत था, उसको कहा जाता है सांस्कृतिक और सामाजिक से जो है वो दोनों चीज़ें कॉरिलेट करती थी। जैव सामाजिक या फिर आप सांस्कृतिक बोल सकते हैं, मानव की संस्कृति और समाज से जो है वो उन्होंने बात की थी। भाषा के ऊपर जो है वो कोई भी बात उन्होंने नहीं की थी, इसलिए जो है वो भाषा से जो है वो उनका थोड़ा दूर दूर तक जो है वो नाता नहीं था। नेक्स्ट देखते हैं, अति सक्रिय बच्चों की को जो है वो आवश्यकता होती है। अति सक्रिय का क्या मतलब है कि मोस्टली जो आपके पास एक्टिव होते हैं उनको जो है वो किस तरह की आवश्यकता होती है, क्लास में अलग ध्यान देना या फिर आपके पास अलग से क्लासरूम विशेष शिक्षकों का, या फिर जो आपके पास अति सक्रिय बच्चे होते हैं उनको विशेष पाठ्यक्रम की जो है वो आवश्यकता होती है। उनकी जो आईक्यू लेवल होता है, उनका जो आईक्यू लेवल होता है बेसिकली वो नॉर्मल बच्चों से जो है वो थोड़ा हाई लेवल का रहता है, जिसकी वजह से हम क्या बोलते हैं कि उनको एक उत्तम निष्पादन करने के लिए उनके बिहेव को जो है वो डेवलप करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, उसे विशेष तरह का जो है वो पाठ्यक्रम देने की जो है वो नीड है। नेक्स्ट देखिए, किस व्यवस्था में शारीरिक, मानसिक और व्यक्तिगत का मूलभूत विकास होता है? कौन सी अवस्था के अंदर जो है वो शारीरिक, मानसिक और व्यक्ति व्यक्तिगत, याद रखना है शारीरिक तौर पे मेंटली और साथ में हम क्या बोलेंगे व्यक्तिगत, पर्सनल तौर पे जो है वो मूलभूत विकास होता है। तो सभी को पता है कि शारीरिक, मानसिक व्यक्तित्व का जो मूलभूत विकास होता है वो मेनली हमें जो है वो किशोर अवस्था के अंदर जो है वो देखने को मिलता है। किशोर अवस्था जो है वो इस पर बहुत जो है वो बातें हमने सीखी थी, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो किशोर अवस्था में क्या होता है, मोस्टली जो है वो डेवलपमेंट देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है कि बालक जिस बालक किस अवस्था में हंसता कम है, मुस्कुराता ज़्यादा है, जिसका अर्थ है वे अपने संवेगों को नियंत्रण करना सीख जाता है। तो वे कौन सा जो है वो क्या आता है, पीरियड आता है, स्टेज आती है। तो आपका जो है वो उत्तर बाल्य अवस्था, उत्तर बाल्य अवस्था में क्या करता है बच्चा, थोड़ा हंसना जो है वो कम कर देता है और मुस्कुराना, हंसना कम और मुस्कुराता ज़्यादा है, इसका मतलब वो अपने संवेगों को, अपने इमोशन को जो है वो कंट्रोल करना सीख गया है। तो उत्तर बाल्य अवस्था जो है वो इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, बुद्धि लब्धि। बुद्धि लब्धि शब्द का सबसे पहले प्रयोग जो है वो किसने किया था? तो बुद्धि लब्धि का जो है वो सबसे पहले प्रयोग किया गया था थॉर्नडाइक, विलियम स्टर्न, अल्फ्रेड बिनेट या फिर टर्मन। तो मैंने कल भी आपको करवा रखा था, विलियम स्टर्न के द्वारा जो है वो सबसे पहले इंटेलिजेंस क्वोशंट आईक्यू का जो है वो क्या किया गया था उपयोग या फिर उसके रिलेटेड जो है वो बात कही थी। और इस शब्द का जो है वो सबसे पहले प्रयोग भी इनके ही द्वारा जो है वो विलियम स्टर्न के द्वारा जो है वो किया गया था। नेक्स्ट देखिए पाठ्यक्रम में लचीलापन। लचीलापन का मतलब क्या है? फ्लेक्सिबिलिटी। प्रत्येक किसको लाभ के लिए प्रतिस्थापित किया गया। तो जब भी हमारे पास क्या है पाठ्यक्रम को लचीला किया जाता है तो वो अयोग्य बालकों के को जो है वो बेनिफिट जो है वो पहुंचाता है। लाभ जो है वो किसको देगा? तो जो प्रॉपरली जो है वो क्या है एबल नहीं है, अनएबल जो आपके पास चाइल्ड है उनके लिए जो है वो बेनिफिट देगा। तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट देखिए बुद्धि योग्यता है। तो जो आपके पास इंटेलिजेंस है वो एक आपकी क्या है योग्यता है। किसकी योग्यता है आपने बताना है। तो मनुष्य आज अपने श्रेष्ठतम बुद्धि के कारण जो है वो सर्वश्रेष्ठ समझा जाता है मनुष्य को। अगर उसकी बुद्धि अच्छी है तो उसको सर्वश्रेष्ठ जो है वो माना जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात सीखने की बात करें स्वयं को नई परिस्थितियों में, तो ओल्ड से न्यू आपके पास को भी आपके पास क्या आती है परिस्थिति, सर्कमस्टांसेस आते हैं, उसमें एडजस्ट कर लेता है, तो वो भी आपका एक बुद्धि से रिलेटेड बात होती है। और अपने विचारों का चिंतन करता है, थिंकिंग करता है, उसके ऊपर मनन करता है, तो वो सारी चीज़ें किससे रिलेट करेगी, आपके विचारों के चिंतन से जो है वो कॉरिलेट करती है। ठीक है, तो ये सारे जो है वो आपके पास बुद्धि के ही उपरोक्त जो है वो सही आपका सही आंसर आ जाएगा। बुद्धि से रिलेटेड सही स्टेटमेंट जो है वो सही है। नेक्स्ट देखिए किसने कहा था कि शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित शक्तियों का प्रकटीकरण है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन कॉमनली जो है वो आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है वो किसके द्वारा दी गई थी कि जो मनुष्य होता है उसकी अंतर्निहित, अंतर्निहित मतलब आंतरिक जो है वो शक्तियों का शिक्षा के द्वारा जो है वो प्रकटीकरण होता है, प्रकट होती है। तो विवेकानंद, अरस्तु, जेम्स या फिर दयानंद। तो आपने याद रखना है ये जो स्टेटमेंट थी वो किसकी थी, स्वामी विवेकानंद की जो है वो स्टेटमेंट थी। और स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम हमने सुबह ही जो है वो डिस्कस किया था, नरेंद्र नाथ दत्त। और उन्होंने ही ये बात कही थी कि मनुष्य के अंतर्हीन शक्तियों का जो है वो प्रकटीकरण जो है वो शिक्षा के माध्यम से ही होता है। एक चीज़ और याद रखनी है कि इनके बर्थ एनिवर्सरी पे जो है वो 12 जून को क्या मनाया जा, सॉरी 12 जनवरी को जो है वो।